हमें दी हुई सारणी द्वारा परिभाषित संबंध का प्रांत और परिसर निकालना है। जब भी प्रांत की बात हो तो सबसे पहले हमें यह देखना है कि इस संबंध में कौन सी संभावित मान पॉसिबल इनपुट शामिल कर सकते हैं। और बाद में हम फलन मतलब फ़ंक्शन को भी समझेंगे। संभावित मान वो होता है जिसके लिए हमारा संबंध परिभाषित हो। इस तरह हम यहाँ x को अपना संभावित मान ले सकते हैं। इसलिए जब x ऋणात्मक एक है, तब y तीन है। जब x तीन है, तब y ऋणात्मक दो है। फिर से जब x तीन है, तब y दो है। इसलिए हम इसे फलन नहीं कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ x के एक मान के लिए y के दो मान हैं। लेकिन ये एक संबंध हो सकता है। जब x चार है, तब y आठ है। जब x छह है, तब y ऋणात्मक एक है। जब हमसे इस संबंध का प्रांत पूछा जाता है तो इसका मतलब यह है कि वे सभी मान इनपुट या x के सभी मान वैल्यूज़ क्या हैं जिनके लिए हमारा संबंध परिभाषित है। अब हम यहाँ x के मानों की सूची बनाते हैं। ये एक समुच्चय यानी सेट है और यहाँ छोटे कोष्ठक का मतलब भी यही है, जिसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। ये ऋणात्मक एक, तीन, चार और छह का एक समुच्चय है। यहाँ मेरा मतलब है कि अगर इस संबंध का प्रांत मतलब domain यही चार संख्याएँ हैं तो ये संबंध इन चारों संख्याओं में से किसी के लिए परिभाषित होगा। अगर हम इन संख्याओं में से कोई भी संख्या x का मान है तो उसके लिए y का कम से कम एक मान तो ज़रूर होगा। अब इस संबंध के परिसर यानी Range की बात करते हैं तो ये सब फलन पर भी लागू होता है, जो संबंधों के विशेष वर्ग मतलब स्पेसिफिक क्लास होती है। इस संबंध से मिलने वाले सभी संभावित परिणाम यानी आउटपुट को परिसर माना जाएगा। तो दिए हुए x के मान के लिए वे सारे मान क्या हैं जो ये संबंध ग्रहण कर सकता है? अब हम यहाँ उन सभी संभावित y के मानों को देखेंगे जो इस संबंध के लिए हो सकती हैं। मैं उन्हें क्रम में लिखता हूँ। वास्तव में एक समुच्चय में कोई क्रम नहीं होता है। ये सिर्फ़ वस्तुओं का एक संग्रह होता है। Y का मान यहाँ तीन या दो या आठ या फिर ऋणात्मक एक भी हो सकता है। और ये हो गया। ये x के वे मान हैं जिनके लिए ये संबंध परिभाषित है। इसके अलावा आप वास्तव में एक संबद्धता यानी एसोसिएशन या संबंध देख सकते हैं और ये सारे y के मान हैं। ये सभी उस संबंध के परिणाम आउटपुट हैं जो उसमें हो सकते हैं।